कि बड़ा नीक लागे, बड़ा नीक लागे अपन देशवा के माटी, बड़ा नीक लागे। नाही कोनो भेदभाव, नाही कोनो जाति, बड़ा नीक लागे अपन देशवा के माटी, बड़ा नीक लागे। ए राजा सोनवा के सिकरिया दिल्ली शहर से लइहा हो, ए सैया सोनवा के सिकरिया दिल्ली शहर से लइहा हो, दिल्ली शहर से लइहा हो, दिल्ली शहर से लइहा हो। कि तोहा से कहेली तोहर में हरिया बतिया जन तू भुलैहा हो, ए राजा सोनवा के सिकरिया दिल्ली शहर से लइहा हो। कि जब चली ले डगर हमर लचके के कमर, के आगे पीछे डोले सबके धर के जिगर, लइका जवान सभे गाल धरेला, लइका जवान सभे गाल धरेला, बावन गज के हमर घघरा बवाल करेला, बावन गज के हमर घघरा बवाल करेला। कि वो डाल दिया रे रंग बॉडी में सूट फैला के, कमाल किया रे साला होली में कोली में बोला के।
नमस्कार, मैं हूं विकास और आप देख रहे हैं The Full Volume. हुस्न की मल्लिका और जिनके मुख पे है साक्षात माँ सरस्वती का है वास। जी हाँ, आज वो मेरे साथ मौजूद हैं, Antra Singh Priyanka जी। अंतरा जी, स्वागत है हमारे चैनल The Full Volume पे।
धन्यवाद। आपके चैनल देखने वाले सभी श्रोताओं को मेरा नमस्कार। तो इस चैनल के माध्यम से आप सभी को मेरा नमस्कार। कैसे हैं आप सब? माता रानी के आशीर्वाद से अच्छे ही होंगे।
सबसे पहला सवाल जो सारे लोगों के दिल में आता है, अंतरा जी कभी थकती हैं या नहीं?
थकते हैं, अभी भी देख रहे हैं आवाज़ भी पूरी नज़र आ रहा होगा कि थके हुए हैं। कल सरस्वती पूजा था तो फास्टिंग में है, तो आवाज़ से तो आपको लग ही रहा होगा कि लगा हुआ है आवाज़, लेकिन कभी कभी क्या होता है आवाज़ लगा रहता है फिर भी रिकॉर्डिंग करना पड़ता है।
नहीं, वो थकने का मतलब है कि जब आदमी सो करके उठता है, एवरी सेकेंड डे एक नया वीडियो या नया सॉन्ग आपका मार्केट में आ जाता है।
थकते तो है। ये सब आशीर्वाद है, पब्लिक का प्यार है और काम है तो करना ही है। काम के लिए ही तो लोग इतना मेहनत कर रहे हैं, तो काम से हम लोग दिन रात काम करते हैं। दो बजे तक रात तक काम होता है हम लोग का रिकॉर्डिंग।
मतलब कि थकना नहीं है।
थकते हैं लेकिन क्या करें, काम भी तो करना है। थकते तो हैं।
अंतरा जी, आपकी शुरुआत कहाँ से हुई? आपकी ये गाने की सफ़र की शुरुआत कहाँ से हुई?
पहले तो स्कूल में गाते थे, उसके बाद फिर फंक्शन सब में छोटा मोटा अपने गांव में स्कूल के फंक्शन में। उसके बाद बहुत लोगों ने कहा कि आप सिंगर बन सकते हैं, बहुत अच्छा गाती हैं, तो प्लानिंग की है कि Patna आके रहना है। तो फिर Patna आके रहने लगे, फिर कोरस वोरस गाते उते, फिर लोगों को अच्छा लगा तो गवाने लगे, छोटे छोटे सिंगर में गाने लगे, तो गाना हिट होने लगा, तो फिर सारे लोग गवाते हैं, सारे लोग मेरे साथ काम करते हैं।
आपकी शुरुआत ज़िंदगी की कहाँ से हुई? बिहार से हुई, बिहार के बाहर से हुई?
बिहार से ही, मेरे अपने गांव से, हम सीतामढ़ी के रहने वाले हैं, सीतामढ़ी डिस्ट्रिक्ट, तो वहीं से मेरा शुरुआत हुआ है।
तो इसमें परिवार का पूरा सहयोग रहा?
हाँ, परिवार का पूरे सहयोग है।
आपकी वो स- पहला ब्रेक जिस गाने से आपको मिला वो कौन सी गाना है?
पहला तो हमको याद ही नहीं है, क्योंकि एक दिन में दस गाना गाते थे, तो पहला कौन सा है वो याद ही नहीं। कोई छोटे ही सिंगर का होगा, किसी न किसी सिंगर का ही होगा, लेकिन नाम याद नहीं है हमको।
मीन्स इतना गाना गा लिए कि आपको कोई गाना हमारे दर्शकों के लिए जो सबसे सुपरहिट गाना हो वो बताइए।
नहीं। सुपर हिट गाना तो बहुत सारा है, अब <laughs> मतलब कौन सा सबसे सुपर हिट गाना, मेरे नज़र में सब सुपर हिट है, एक सुपर हिट थोड़ी है।
जो आपको अच्छा लगता है।
आ, मतलब गिनेंगे तो बहुत सारा सुपर हिट। चौदह हज़ार मेरा गाना हो चुका है, तो आप समझ सकते हैं उसमें आ, कितना हज़ार से हज़ार तो हिट ही होंगे। तो कौन सा सुपर हिट की बात हम करें, हम्म, कौन सा, कोई याद करवाइए मुन्ना जी, आपको कोई याद है गाना?
जो हमारे दर्शकों को आप सुना सके।
अच्छा, सोना के सिकरिया, हाँ अभी सोना का सिकरिया, क्योंकि गाना हम जब स्टूडियो में गा लेते हैं, बाहर निकलते हैं तो हम याद भूल जाते हैं। ये मेरे में ये भी एक अच्छी आदत है, क्योंकि ये भी एक अच्छी आदत है, क्योंकि वो ट्यून अगर माइंड में सेट रहेगा तो नेक्स्ट जो गाना गाने जाएंगे तो फिर वो माइंड में नहीं नहीं आएगा, इसलिए भूलना ज़रूरी है।
लेकिन द- द- दर्शकों के दिल में छोड़ जाती हैं। नहीं है।
तो वो अच्छा है मेरा आदत। तो अभी सोना का सिकरिया जो मेरा सिंगल सॉन्ग है, वैसे तो सारे सिंगर के साथ आता है, लेकिन मेरा एक सिंगल सॉन्ग है जो अभी तक 200 मिलियन क्रॉस कर चुका है, दो चार चैनल मिला करके, और एक चैनल पे वेब म्यूजिक के चैनल पे ये रिलीज है, एक सौ साठ मिलियन इसका व्यूज है, सोना का सिकरिया। तो वो गुनगुनाना चाहेंगे। हम्म, ए राजा सोनावा के सिकरिया दिल्ली शहर से लइहा हो, ए सैया सोनावा के सिकरिया दिल्ली शहर से लइहा हो, दिल्ली शहर से लइहा हो, दिल्ली शहर से लइहा हो कि तोह से कहेली तोहर में हरिया बतिया जन तू भुलैहा हो। ए राजा सोनावा के सिकरिया दिल्ली शहर से लइहा हो। तो ये गाना अभी बहुत सारा प्यार आशीर्वाद दे रहे हैं लोग और इस गाने को दिए हैं, इसके लिए सभी दर्शकों को दिल से मेरा प्रणाम, दिल से धन्यवाद कि मेरे सारे गाने को आप ढेर सारा आशीर्वाद प्यार देते ही हैं डुएट सॉन्ग, लेकिन सिंगल सॉन्ग को भी थ्रेसर से भूसा निकल रहा है, सौ मिलियन क्रॉस जो क्या बोलते हैं चैता सॉन्ग है ये, उसको भी ढेर सारा आशीर्वाद प्यार, थ्रेसर से भूसा निकल रहा है, कहाँ चल रहा है भौजी, <laughs> मुन्ना जी उसमें बोले हैं कहाँ चल रहा है भौजी, तो उस गाने को भी ढेर सारा आशीर्वाद और बहुत सारा होली सॉन्ग भी आया है जिसको ढेर सारा आशीर्वाद प्यार मिल रहा है।
अंतरा जी, आपने आज तक सारे सुपरस्टार के साथ गाना गा लिया, डांस कर लिया, सबसे ज़्यादा कंफर्टेबल आप किनके साथ महसूस किए?
हम्म, हम्म। क्योंकि देखिए सिंग अ, मेरा गाने का और काम करने का अलग तरीका है, साथ में रिकॉर्डिंग नहीं होता है जेंट्स सिंगर के साथ। जैसे आप मेरे स्टूडियो में अभी बैठे हैं तो खेसारी जी का हो या मतलब कितने सिंगर गुंजन जी का हो या और भी जितने भी सिंगर का अगर गाना होता है तो वो अपना गा के चले गए आ नहीं तो मेल पे आ जाता है। साथ में रिकॉर्डिंग तो करते नहीं है, तो वो ऐसे कैसे पता चलेगा कि कंफर्टेबल। आ, ये कह सकते हैं कि जोड़ी किन के साथ जमता है, ऑडियो जब बाहर आता है, मतलब रिलीज होता है तो।
दर्शकों का सबसे ज़्यादा प्यार किस पे मिलता है, किस जोड़ी के साथ?
हाँ, कि मतलब किस सिंगर के जोड़ी के साथ, क्योंकि साथ में रिकॉर्डिंग होता नहीं है। लोग सोचते हैं जो आदमी इस लाइन से नहीं है वो यही सोचते हैं कि साथ में रिकॉर्डिंग होता होगा, खेसारी जी बगल में होंगे, अंतरा जी बगल में होंगे या कल्लू जी बगल में होंगे, ये सोचते होंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। सब आजकल मेल से होता है काम। मेल पे अपना डमी ट्रैक आपको कैसा गवाना है अपना भेज दीजिए, यहाँ पे हम लोग गा के भेज दिए, वो अपना वहाँ पे वोकल को मिक्स करके जहाँ रिलीज करना है करते हैं, ऐसे होता है।
लेकिन ये बात आपने नहीं बताया कि सबसे ज़्यादा सुपरहिट जोड़ी किससे, किसके साथ?
वो तो आप लोग बताइएगा, आप भी तो सुनते हैं, आप बताइए किसके साथ अच्छा लगता है। हम तो सब
नहीं, हमको तो अंतरा जी सब सबके साथ अच्छी लगती है, हमको अंतरा जी ही अच्छी लगती है, तो सारे सुपरस्टार के साथ ही अच्छी लगती है।
हाँ, तो वही मेरा भी जवाब है कि हम तो सबके साथ गाते हैं तो अच्छा, क्योंकि सारे सिंगर के साथ ऐसा नहीं है कि स्टार के साथ गाते हैं तो ही हिट करता है। आप लोग देखे होंगे कि छोटे सिंगर के भी साथ गाए हैं तो बहुत सारा गाना हिट है। तो हमको तो ये लगता है कि सभी के साथ जोड़ी अच्छा लगता है, क्योंकि बहुत सारे सिंगर है कि होता है कि शुरुआत में छोटे सिंगर में गाएं और हिट हो गए तो फिर सिर्फ बड़े सिंगर में गा रहे हैं, छोटे सिंगर, लेकिन मेरे में ऐसा नहीं है। हम सबके साथ काम करते हैं और हमेशा करेंगे, चाहे कितने भी बड़े हो जाए। ये मेरा स्टाइल है काम करने का। जस
आपकी अभी नई अपकमिंग आने वाली एल्बम कौन कौन सी है?
एल्बम तो बहुत है, दो चार सौ तो आ ही जाएगा होली का, तो उसमें सिंगल मेरा कम से कम बीस सॉन्ग तो आएगा ही, और डुएट का बहुत सारा है, खेसारी जी के साथ है, गुंजन जी के साथ है, कल्लू जी के साथ है, समर जी के साथ है। मतलब
कोई जो आने वाली है उसके दो लाइन दर्शकों के लिए।
हाँ, एक मेरा सिंगल सॉन्ग है जो बहुत रिलीज भी हो गया है, डाल दिया सूट फैला के, रंग डाल दिया सूट फैला के, जिसका ऑडियो वीडियो रिलीज है, बहुत अच्छा गीत है। हाँ, कि वो डाल दिया रे रंग बॉडी में सूट फैला के, कमाल किया रे साला होली में कोली में बोला के। इसका आगे का लाइन हमको याद नहीं, नहीं तो। और जिनको भी सुनना है ये गाना रिलीज है वेव म्यूजिक पे, आप ज़रूर सुने, डाल दिया सूट फैला के, बहुत अच्छा गीत है। वो डाल दिया रे रंग सूट फैला के, बहुत अच्छा गीत है। और साया से रंग टपक रहा है, ये भी गाना मेरा आया है जो अभी काफ़ी धूम मचा रहा है यूट्यूब पे, <laughs> सारे लोग सुन रहे हैं। और अभी न्यू में भी आने वाला बहुत सारा गीत है, आदि शक्ति से आएगा, वेब से आएगा, मेरे अपने चैनल से, antra singh priyanka ऑफिशियल से, ग्लोबल से, आरसीएम से, मतलब कितना चैनल है, मतलब और बहुत सारे चैनल।
अंतरा जी, कहते हैं कि इस इंडस्ट्री में आने पे किसी ना किसी का सबका गॉडफादर कोई ना कोई होता है। आपके गॉडफादर कौन है इस इंडस्ट्री में, या किसको मानते हैं आप?
इंडस्ट्रीज में तो कोई नहीं, एक लोकेश भैया हैं जो मेरा साथ दिए हैं गांव से ही, तो उनका सपोर्ट है। थोड़ा बहुत बजा के बताते उताते थे पहले, और अभी तक मेरे साथ है।
अ, पहले की बॉलीवुड और आज की बॉलीवुड को कितना फ़र्क आप मानते हैं, कितना फ़र्क है?
ज़्यादा जानकारी नहीं है बॉलीवुड के बारे में, बस हम गाना सुनते हैं, बस बात ख़त्म, ज़्यादा उसमें दिमाग नहीं लगाते हैं, टाइम ही नहीं मिलता है।
और आपके नई आने वाली जो मूवी है कोई,
पहले तो हम बॉलीवुड का गाना ही नहीं उतना सुनते थे, जब से और जब से थोड़ा बहुत ज्ञान हुआ है तो खुद काम करने लगे, तो टाइम नहीं मिलता है। वैसे चलते फिरते जो खूब हिट होता है अभी क्या गाना हिंदी में, तो वो सब सुन लेते हैं, लेकिन ज़्यादा जानकारी नहीं रखते हैं।
बॉलीवुड में आप किसकी फ़ैन हैं?
सिंगर
सिंगर हैं, एक्टर, एक्ट्रेस?
उदित नारायण जी बहुत अच्छे लगते हैं, उनका गाना भी बहुत अच्छा लगता है उदित नारायण जी।
जब आप अकेली होती है तो कौन सी गाना आप गुनगुनाना चाहती हैं?
अकेले होते हैं तो कौन सा गाना गुनगुनाएंगे, अरे स्टूडियो में इतना गाना गा के जाते हैं कि वही गुनगुन, मतलब ज़्यादा अच्छा लगने लगता है तो गुनगुनाने लगते हैं चौबीस घंटा के लिए, गुनगुनाते गुनगुनाते उसके बाद याद भूल जाते हैं। अभी एक गाना कोई है नहीं कि आपको हम बताएं, मतलब गाना ही गाते हैं तो समझ सकते हैं कि कितना गाना हम गुनगुना सकते हैं। अब अगला गाना गाना है तो वो मन ही मन गुनगुनाते रहते कि ये गाना हमको गाना है।
पहला स्टेज प्रोग्राम आपने कब किया था?
पहला स्टेज प्रोग्राम तो अपने स्कूल के ही टाइम में किए थे।
कौन सी गाना उसमें आपने गाया था?
ये वाला गाना गाए थे, हम्म, मैं यूथ फेस्टिवल मेरे वहाँ सीतामढ़ी में हुआ था तो उसमें गाए थे। हम्म, अभी उस हम एल्बम में भी उस सॉन्ग को गा दिए हैं, देशभक्ति सॉन्ग था, अभी भी रिलीज है, बड़ा नीक लागे अपन देशवा के माटी, जो लोग नहीं सुने हैं वो सुन सकते हैं, ऑडियो वीडियो रिलीज है। हम्म, कि बड़ा नीक लागे, बड़ा नीक लागे अपन देशवा के माटी, बड़ा नीक लागे, नाही कोनो भेदभाव नाही कोनो जाति, बड़ा नीक लागे अपन देशवा के माटी, बड़ा नीक लागे।
अंतरा जी, शादी का क्या विचार है आपका?
जी। शादी करेंगे तो आप सबको बुलाएंगे, टेंशन मत लीजिए।
मीन्स हम लोग जैसे सोचते हैं मेरी राजकुमारी है वैसी हो ऐसी हो, आप क्या सोचते हैं आपके राजकुमार कैसा होना चाहिए?
हम्म। अच्छे हो, इन, अच्छे इंसान हो, समझने वाले हो, बस हर लड़की का यही ख्वाहिश होता है।
तो ख-, स-, समझने वाले तो हर एक लड़के मिलते हैं, कुछ स्पेशल होना चाहिए कैरेक्टर।
अ, नहीं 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 नहीं, ऐसा थोड़ी होता है कि सारे एक जैसे होते हैं, मतलब समझने का मतलब अच्छे इंसान हो और क्या।
तो दर्शक जो समझने वाले हो, जो अंतरा जी को समझेंगे, वो अभी से तैयारी शुरू कीजिए।
अच्छा।
अंतरा जी, जाते जाते हमारे The Full Volume के दर्शकों के लिए कोई एक अच्छा सा सॉन्ग।
जी। जी ज़रूर। तो जाते जाते एक गाना अभी मेरा चल रहा है, बावन गज का घाघरा, तो वो गीत आप सबको सुनाना चाहेंगे। बहुत अच्छा प्यार आशीर्वाद मिल रहा है, वन मंथ हुआ है इस गाने का और उसका व्यूज पचास लाख हो गया है। तो आप ये सब आप सबका प्यार है। तो वो गाना, हम्म, कि जब चली ले डगर हमर लचके के कमर, के आगे पीछे डोले सबके धर के जिगर, लइका जवान सभे गाल धरेला, लइका जवान सभे गाल धरेला, बावन गज के हमर घघरा बवाल करेला, बावन गज के हमर घघरा बवाल करेला। कि जब चलिले डगर हमर लचके के कमर, के आगे पीछे डोले सबके धर के जिगर, लइका जवान सभे गाल धरेला, लइका जवान सभे गाल धरेला, बावन गज के हमर घघरा बवाल करेला, बावन गज के हमर घघरा बवाल करेला।
तो ये गाना बहुत अच्छा हमको लगता है और पब्लिक भी ढेर सारा आशीर्वाद प्यार दे रहे हैं।
वाह क्या वाह, बहुत खूब। हमारे The Full Volume के दर्शकों के लिए आप क्या मैसेज देना चाहेंगे, क्योंकि अब होली आ रहा है?
जी जी, हम यही मैसेज देना चाहेंगे कि इस चैनल के माध्यम से जितने भी लोग जुड़े हैं, जो लोग नहीं जुड़े हैं कृपया जुड़ जाइए, क्योंकि बहुत अच्छा ये काम कर रहे हैं। तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और जो लोग जुड़े हैं या जुड़ेंगे उनसे निवेदन कि मेरा बहुत सारा बहुत सुंदर सुंदर गीत होली का आने वाला है, कुछ रिलीज हो गया है, कुछ और भी बहुत सारे गीत आएंगे। तो आप सबसे निवेदन कि उस गीत को ज़रूर सुनें। और हमेशा की तरह जैसे पिछले साल भतीजवा का मौसी कितना हिट सॉन्ग,
ये भी हम चाहेंगे कि आप दो लाइन गुनगुना दीजिए,
देखिए अब याद करवाएं तो आप एकदम पड़ गए पीछे। भतीजवा के मौसी जिंदाबाद, भतीजवा के माइयो जिंदाबाद, ये गीत को ढेर सारा आशीर्वाद प्यार मिला था पिछले साल, होली का गीत था। इस बार भी खेसारी जी के साथ आया है, बहुत हिट हिट सॉन्ग और भी सिंगर के साथ सारे हिट हो रहे हैं, सबको ढेर सारा आशीर्वाद। भतीजवा के मौसी सुनबे कीजिएगा।
सुना दीजिए।
<laughs> भतीजवा का मौसी का उतना तो याद नहीं आ रहा है कि भतीजा तोर माइयो जिंदाबाद, तोर मौसियो जिंदाबाद, अरे कि जबरी न जमाना में रंग डाला देबारू, आ लइकवा के सोझा न दबंग बन देबारू, पिके तू करे लका नवा टंकी, आदमी हव कि हव तू मंकी, असरही पिचुकारी तोहर मुर्दाबाद। कि भती डोंट टच माय, जो बच्चा बोला है वो बहुत सुंदर हमको भोका लगता है, आप सबको भी अच्छा लग रहा है।
Don't touch my mother.
हाँ, डोंट टच माय मदर। कि भतीजा तोर माइयो जिंदाबाद, तोर मौसियो जिंदाबाद, भतीजा तोर माइयो जिंदाबाद, तोर मौसियो जिंदाबाद।
वाह क्या खूब।
तो ढेर सारा आप सबको धन्यवाद कि इस गाने को 200 की 250 शायद मिलियन हो गया इस गाने का। तो ढेर सारा आशीर्वाद प्यार आप लोगों ने इस गाने को दिया, तो आप सबको दिल से धन्यवाद। और जितना भी सॉन्ग आने वाला है आप सब ज़रूर सुनिएगा, बहुत सुंदर सुंदर गीत आने वाला है।
अंतरा जी, जाते जाते एक लास्ट मैसेज दर्शकों के लिए।
दर्शकों के लिए तो हम मैसेज दे ही दिए हैं कि आप लोग अभी होली का हम लोग तैयारी कर रहे हैं गाने के माध्यम से, आप सब भी तैयारी करें और ढेर सारा प्यार बांटें, ढेर सारा प्यार करें अपनों से। बस यही मैसेज है, आप सब खुश रहें, माता रानी का आशीर्वाद हमेशा आप सबों पे बनी रहे।
अंतरा जी, हमारे स्टूडियो में आने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
आपको भी धन्यवाद विकास जी <laughs> और फुल वॉल्यूम के दर्शक को भी दिल से धन्यवाद जो आप मुझे सुन रहे हैं या सुनेंगे, अभी सुन रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।